Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे ब्लड ग्लूकोज चार्ट के बारे में, या फिर कह सकते हैं कि blood glucose level, normal blood glucose level कितना होना चाहिए, नॉर्मल कितना होना चाहिए, यानी कि एक healthy person, normal healthy person का Blood Sugar Level कितना होना चाहिए एंड इम्पेयर्ड ग्लूकोज कितना होना चाहिए, यानी कि प्री डायबिटिक पेशेंट या फिर जो लास्ट में आता है डायबिटिक पेशेंट, जो कन्फर्म डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनका नॉर्मल ब्लड शुगर यानी कि ब्लड ग्लूकोज चार्ट जो वो कितना होना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं हम नॉर्मल पेशेंट की, यानी कि नॉर्मल पर्सन की जो हेल्दी होते हैं, तो उनका जो ब्लड ग्लूकोज होना चाहिए वो होना चाहिए फास्टिंग में होना चाहिए 80 से 100 के बीच में। फास्टिंग मीन्स खाली पेट जब अगर उनका ब्लड शुगर चेक किया जाए तो उनका ब्लड शुगर जो है 80 से 80 के बीच में रहना चाहिए। आफ्टर ईटिंग, खाना खाने के बाद उनका ग्लूकोज होना चाहिए one seventy to eight, one seventy to two hundred, यानी कि 170 से 200 के बीच में रहना चाहिए। And two to three hour after eating, यानी कि खाना खाने के 2 से 3 घंटे के बाद उनका ब्लड ग्लूकोज जो है वो 120 टू 140 तक रहना चाहिए। उसके बाद आता है इम्पेयर्ड ग्लूकोज, तो इसमें आ जाएगा लास्ट में इनका ब्लड ग्लूकोज होना चाहिए 101 टू 125, 101 से 125 के बीच में रहना चाहिए। आफ्टर ईटिंग, खाना खाने के बाद इनका ग्लूकोज लेवल जो है, ब्लड ग्लूकोज लेवल 190 से 230 के बीच में जो है वो रहना चाहिए। And two to three hour after eating रहना चाहिए इनका 140 से 160 के बीच में। एंड उसके बाद लास्ट में आता है रेड लाइन में है डायबिटिक पेशेंट, जो डायबिटिक कन्फर्मेड पेशेंट होते हैं तो उनका जो फास्टिंग में नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो 126 प्लस रहना चाहिए। ओके, उसके बाद आफ्टर ईटिंग, कुछ खाना खाने के बाद, कुछ भी चाहे वो मील लें, कोई भी खाना भी खाएं, तो उनका जो ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो होना चाहिए 220 से 300 के बीच में रहना चाहिए। उसके बाद आता है इसमें two to three hour after eating, खाना खाने के बाद, जब खाना खा लेते हैं 2 से 3 घंटे हो जाते हैं खाना खाने के बाद, तो उनका ब्लड ग्लूकोज चार्ट जो है यानी कि ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो होना चाहिए 200 प्लस, यानी कि 200 से थोड़ा ऊपर होना चाहिए। तो ये हमने बात की नॉर्मल की, इम्पेयर्ड ग्लूकोज की और डायबिटिक पेशेंट की, कि उनका फास्टिंग में कितना होना चाहिए ब्लड ग्लूकोज, आफ्टर ईटिंग कितना होना चाहिए, ये फास्टिंग मीन्स खाली पेट कितना होना चाहिए, खाना खाने के बाद कितना होना चाहिए, और 2 से 3 घंटे के बाद, खाना खाने के 2 से 3 घंटे के बाद उनका जो ब्लड ग्लूकोज है वो कितना होना चाहिए। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.